इंडिया के कुछ ऐसे डायरेक्टर भी हैं जिन्होंने कई सारी हॉलीवुड मूवीज़ बनाई हैं और न सिर्फ़ बनाई हैं, बल्कि उन मूवीज़ ने ऑस्कर तक जीता है। एम नाइट श्यामलन, जिन्होंने the sixth sense, old, unbreakable, split, glass, the last airbender और आफ्टर अर्थ जैसी कई मूवीज़ बनाई। इनकी द सिक्स सेंस मूवी बहुत ही कमाल है और शायद इसी वजह से इसे ऑस्कर में छह अलग अलग कैटेगरीज में नॉमिनेट किया गया। शेखर कपूर, मिस्टर इंडिया जो फ़िल्म थी, उसे इन्होंने ही बनाया था। बाद में इन्होंने हॉलीवुड में एलिजाबेथ नाम की एक फ़िल्म बनाई और इस पिक्चर ने एक ऑस्कर भी जीता। फिर शेखर कपूर ने इसका सीक्वल बनाया और उसने भी एक ऑस्कर जीता। मीरा नायर उन्नीस सौ अठासी में इनकी एक फ़िल्म आई थी सलाम बॉम्बे, जो कि ऑस्कर में भी नॉमिनेट हुई। पर इसके अलावा इन्होंने the namesake, vanity fair, the reluctant fundamentalist और अमेलिया जैसी कई हॉलीवुड मूवीज़ बनाई। रितेश बत्रा, इन्होंने अपनी पहली फ़िल्म बनाई थी द लंच बॉक्स और पहली फ़िल्म से ही छा गए। इसके बाद फिर इनकी कुछ हॉलीवुड मूवीज़ भी आई, जैसे एवर सोल्स एट नाइट और the sense of an ending and शायद फ्यूचर में और भी आएँगी। गुरिंदर चड्ढा, अब इनके करियर में है Viceroy's house, bride and prejudice, blinded by the night और बैंड it like Beckham जैसी कुछ हॉलीवुड फ़िल्में।